दोस्तों, एक एयरक्राफ्ट से टेक ऑफ और लैंडिंग करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होता है। एक नॉर्मल रनवे दो हज़ार फीट लंबा होता है, जहां टेक ऑफ और लैंडिंग आसान होता है। और अगर हम बात करें दुनिया के सबसे बड़े aircraft carrier की, तो उसका रनवे मात्र तीन सौ फीट का ही होता है और इसीलिए पायलट को एक्स्ट्रा मेजर्स लेने पड़ते हैं टेक ऑफ और लैंडिंग करने के लिए। टेक ऑफ करने के लिए बहुत ही पावरफुल सोफिस्टिकेटेड सिस्टम का यूज किया जाता है, जिसे कैटावॉल सिस्टम कहा जाता है, जिसमें प्लेन के अगले व्हील को अटैच करके दो सौ चालीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से लॉन्च कर दिया जाता है और उसे जो पावर मिलती है वो न्यूक्लियर रिएक्टर से मिलती है और इसीलिए लॉन्च करने पर धुआं निकलने लगता है। और लैंडिंग के समय अरेस्टिंग वायर का यूज किया जाता है, जिससे प्लेन को रोका जा सके।
ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब।